हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ पुरानी दिल्ली का बहुत ही फेमस ड्रिंक Mohabbat Ka Sharbat. ये इतना टेस्टी और रिफ़्रेशिंग ड्रिंक है कि इसे पीने के लिए जामा मस्जिद के पास लोगों की लाइन लगी होती है। गर्मियों का सीज़न स्टार्ट हो चुका है और रमज़ान का महीना भी, तो हमने सोचा कि क्यों ना इसे घर पर ही बनाकर ट्राई किया जाए। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बोल में लेंगे ढेर सारा Ice cubes. तो यहाँ पर मैंने तकरीबन दो कप Ice cubes लिए हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे Roohafza. मेन इंग्रेडिएंट्स है Roohafza, तो आप इसे टू tbsp ऐड करें। और फिर इसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे हाफ़ लीटर के करीब चिल्ड Milk. तो Milk आप पहले बॉईल करें और उसे फ्रिज में रखकर ठंडा होने दें। जब वो अच्छे से ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम यूज़ करेंगे। हम इसमें कच्चा दूध इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि उससे अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। अब हमें तरबूज का एक चौथाई हिस्सा इस तरीके से छोटे-छोटे क्यूब्स में कट करने हैं। तो आप जितने छोटे क्यूब्स में इसे कट कर सकें उतने छोटे कट कर लें। अगर आप तरबूज के बीज निकाल लें तो ज़्यादा, तो वो बहुत ज़्यादा बेहतर है। तो सारे सीड्स तो हम रिमूव नहीं कर सकते हैं, पर आप जितने कर सकते हैं उतने कर लें। और इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में तरबूज कट करके हम इसमें ऐड करेंगे। इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हम इसमें ज़रूरत के हिसाब से चीनी डालेंगे। तो एक बात का ख्याल रखें कि यहाँ पर हमने जो Roohafza डाला है वो भी मीठा है। मैंने यहाँ पर हाफ कप चीनी इस्तेमाल किया है, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। तो शरबत बनाने के बाद हम इसे कम से कम आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे, जिससे कि ये ठंडी हो जाएगी, क्योंकि हमें इसे बिल्कुल चिल्ड सर्व करना है। आधे घंटे के बाद हम इसे निकाल कर ग्लास में सर्व करेंगे। ये Mohabbat Ka Sharbat बनकर तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर बनाएं, मुझे उम्मीद है। इसे मोहब्बत का शरबत इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि इसे एक बार पीने के बाद आपको इससे मोहब्बत तो ज़रूर हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।